तो आज हम लोग अपने किचन में बनाने वाले हैं जीरा राइस की बहुत ही आसान सी रेसिपी बिना बासमती राइस के, जो हम घर में पर डे राइस यूज़ करते हैं, उसी राइस को यूज़ करके हम बनाएँगे। तो चलिए देखते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं नीलू स्वागत करती हूँ आप सबको अपने चैनल Nilu's Creativities में।
तो यहाँ पे मैंने एक कप नॉर्मल सी राइस ले ली है, जो पर डे हम लोग घर में बनाते हैं। ये भी वैसे बहुत ही पतली वाली, बारीक वाली राइस है। आप अगर चाहें तो इसे बासमती राइस के साथ भी बना सकते हैं सेम तरीके से। तो इसे मैंने धोकर 20 मिनट के लिए सोख होने के लिए रख दिया है। तब तक हम इधर पानी गर्म कर लेते हैं। पानी जब हमारा हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे वन teaspoon के करीब घी। और इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगा हल्का सा फ्लेवर देने के लिए एक Dalchini का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, दो लौंग, बस इतना ही डालेंगे और कोई भी मसाला नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो हमारा फ्लेवर बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। बड़ी इलायची वगैरह आप ना डालें। पानी को हम ढक के एक बॉयल आने देंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे चावल। तो अब हम इसमें चावल ऐड कर लेते हैं। चावल को सोख के और बीस मिनट हो चुका है। तो अब हम इसमें बहुत ही थोड़ा सा सावधानी के साथ ऐड करेंगे, क्योंकि हमने पानी में घी ऐड किया है तो चावल हमारे बहुत ही ज़्यादा खिले खिले बनेंगे, बिल्कुल भी आपस में चिपकेंगे नहीं। तो आप अगर चाहें तो बासमती राइस के साथ भी बनाएं तो वो तो और भी ज़्यादा अच्छा है, पर पर डे संभव नहीं होता कि हम हर दिन आप बासमती राइस के साथ ही बनाएं, तो आप नॉर्मल से घर वाली राइस के साथ भी बना सकते हैं। तो ये हमारा राइस हो चुका है, हमें बस 80% ही पकाना है, इसे बिल्कुल 100% नहीं पकाना है। तो ये मेरा 80% हो चुका था तो मैंने इसे निकाल लिया। पानी हमें हटा देना है। पानी से निकालने के बाद हमें चावल को 10 मिनट के लिए ठंडा कर लेना है, फिर हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे एक tablespoon oil and one teaspoon butter का यूज़ किया। आप चाहे तो सिर्फ इसे Butter में भी बना सकते हैं या सिर्फ Oil में भी बना सकते हैं या घी में भी बना सकते हैं। तो क्योंकि ये जीरा राइस है तो हमें जीरा की क्वान्टिटी थोड़ी सी ज़्यादा डालनी है। और जीरा जब हमारा अच्छे से तरक जाए, आप देखेंगे कि वो तरक कर फूल जाता है, तब हम इसमें ऐड करेंगे Kari patta. Kari patta ऐड करने के टाइम पे आप फ्लेम को बिल्कुल लो रखें ताकि हमारा Kari patta बिल्कुल भी नहीं जले। करी पत्ते को बस लो फ्लेम पे चलाते हुए थोड़ा सा आपको कड़क करना है, इसे आप बिल्कुल ब्लैक ना करें। और हम इसमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए हाफ teaspoon के करीब गरम मसाला ऐड करेंगे। ये मेरा Homemade Garam masala है, आप इसके जगह पे पुलाव मसाला भी डाल सकते हैं, पर वो सब फ्लेवर थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो अगर आप गरम मसाला डालेंगे तो ये हल्का सा फ्लेवर देगा और बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। तो आप कोई सा भी गरम मसाला ऐड कर लें, ये मेरा होममेड है। अगर आपको रेसिपी जाननी है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, प्लीज़ आप देख लें। अब हम इसमें चावल ऐड कर लेते हैं।
चावल के साथ मैं यहाँ वन teaspoon नमक ऐड कर रही हूँ। नमक आप बिल्कुल चावल के अकॉर्डिंग ही लें, आपने कितना चावल लिया है उसके अकॉर्डिंग आप नमक ऐड करें। और नमक ऐड करने के बाद हमें चावल को बिल्कुल हल्के हाथों से चलाते हुए इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाना है। इसे ओवर नहीं पकाना है और आप बहुत ज़्यादा भी ना चलाएँ, नहीं तो हमारे चावल टूटेंगे। तो ये देख सकते हैं मैंने इसे एक मिनट के लिए पका लिया। बस रेडी है आपका जीरा राइस। अब आप इसे सर्व करें पनीर के साथ, तड़के के साथ, जैसे भी आप सर्व करें, ये बहुत ही आपको टेस्टी लगने वाला है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। इसे मैंने सर्व किया मेथी दाल तड़के के साथ। आप जैसे चाहें वैसे सर्व करें। ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है क्योंकि हमने इसे नॉर्मल राइस के साथ बनाया है। तो अब आप कभी भी घर में जब आपको मन करे तब आप जीरा राइस बनाएं, खाएं, दूसरों को भी खिलाएं और अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। And thank you so much.